Hello everyone, welcome to EXAM MENTOR 365। कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो फ्रेंड, जैसे कि हमने पॉलिटी की क्लासेस स्टार्ट की है जो आपके हर एग्जाम में हेल्पफुल होंगी, तो बिना टाइम वेस्ट किए आइए शुरू करते हैं। सो गाइस, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कंपनी रूल के बारे में, आज हम पढ़ने वाले हैं crown rule के बारे में। तो crown rule की शुरुआत कैसे हुई, उसके पीछे का रीजन क्या है, वो सब आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सो गाइस, 1858 से पहले एक बहुत स्पेशल इंसिडेंट हुआ है जिसे हम फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के नाम से जानते हैं, जो 1857 में हुआ था। अब 1857 का जो रिवॉल्ट है गाइस, उस पर मैं अलग से एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी, क्योंकि वो इसके बीच में डालने से एक, अ, क्योस क्रिएट हो जाएगा, कंफ्यूजन नहीं हो जाए, तो उसके लिए मैं एक स्पेशल वीडियो डाल दूंगी अलग से, जिसको आप अलग से देख सकते हैं। ठीक है, सो हम स्टार्ट करते हैं हमारा crown rule, जिसने क्या किया, जो कंपनी रूल था उसको एंड कर दिया और अब ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे ऑफिशियली रूल करना स्टार्ट कर दिया, आप ऐसा कह सकते हैं। तो 1858 से लेकर 1947 तक हमारे यहाँ पर crown rule ही चला है। अब कम-, कंपनीज जो यहाँ पर, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो भी खत्म हो चुकी थी पूरी तरह से। तो अब crown rule शुरू हुआ, तो crown rule में क्या-क्या चीजें हुई, क्या हुआ उसके बाद, आइए पढ़ते हैं। So guys, government of India act 1858 सबसे पहले आता है। ये किसकी वजह से हुआ? मैंने अभी कहा कि रिवॉल्ट ऑफ 1857 जो इंडिया ने किया था, इंडियंस ने किया था, उसने end of East India Company का रूल कर दिया यहाँ पे, with all the powers of administration of Indian territory being taken by the British crown. और बाकी जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन पावर थी वो किसके हाथ में चलेगी? वो चलेगी ब्रिटिश, ब्रिटिश क्राउन के हाथ में चलेगी। अब जो मेजर चेंज यहाँ पे क्या किया गया, जो गवर्नर जनरल होते थे, ठीक है, गवर्नर जनरल हमने पढ़े थे ना पीछे कंपनी रूल में, उन गवर्नर जनरल को उन्होंने किस में बदल दिया? वाइसरॉय में। अब जो वाइसरॉय है ना, वो सीधे डायरेक्टली मैं कहूंगी रिप्रेजेंटेटिव्स थे ब्रिटिश क्राउन के, पूरा बताते थे कि यहाँ पे क्या होगा, कैसे होगा। मतलब यहाँ पे अगर वाइसरॉय बैठा हुआ मतलब कि ब्रिटिश क्राउन यहाँ पे रूल कर रहा है, इसका ये सिंपल मतलब है। So guys, Lord Canning first viceroy of India बने थे इस एक्ट के तहत। और उन्होंने क्या किया, इन्होंने एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी बनाया था, मतलब जिसमें पंद्रह, पंद्रह मेंबर ऑफ काउंसिल थे जो इसको असिस्ट करते थे, हेल्प करते थे। और ये रिस्पॉन्सिबल था इंडियन के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, मतलब कि इंडिया में जो जो चीजें काम हो रही है उसको कौन देखता था? वाइसरॉय। और ब्रिटिश कैबिनेट, जो यहाँ पे he was a British cabinet member, जो उनको पूरा बताएगा कि रिस्पॉन्सिबिलिटी है ब्रिटिश पार्लियामेंट के तहत कि यहाँ पर क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। ठीक है guys, this was 1858। Next come the Indian Council Act 1861। Guys, what happened in this? The act restored the legislative powers of Madras, Bombay, which was taken away from the Charter Act. Restore कर दिया गया उनको वापस से, उनकी पावर्स को, ठीक है। और जो गवर्नर जनरल थे उनकी पूरी एब्सोल्यूट वीटो पावर दी गई कि वो किसी भी तरीके का ऑर्डिन-, ऑर्डिनेंस पास कर सकते हैं यहाँ पर, वो 6 महीने के लिए चलेगा। ओके, एंड जो वाइसरॉय थे जो हमारे यहाँ पे वाइसरॉय थे उनको बहुत ज़्यादा पावर्स दी गई थी convenient transaction of business of council के लिए। मतलब वो अपने यहाँ पर वो ट्रेडिंग तो उनका पर्पस था गाइस, वो ट्रेडिंग उनके दिमाग से नहीं गई थी अभी भी। रूलिंग तो वो कर रहे थे हमारे यहाँ पर, पर ट्रेडिंग भी उनके माइंड में थी कि भाई जो ट्रेडिंग का काम है ना वो भी वाई मतलब जो पावर है वो किसके पास होगी, वाइस रॉय के पास, जो देखेगा कि कन्वीनियंस ही मतलब जो ट्रांजेक्शन ऑफ बिजनेस है वो अच्छे से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या हुआ, लॉर्ड कैनिंग जो हमारे फर्स्ट वाइस रॉय थे उन्होंने क्या किया, पोर्टफोलियो सिस्टम इंट्रोड्यूस किया, मतलब उन्होंने उसकी फाउंडेशन रखी जो आज के ज़माने में मतलब आज हम उसको कैबिनेट सिस्टम बोलते हैं। ओके गाइस, और जो law maker law member body थी उनको भी एग्जीक्यूटिव काउंसिल में ऐड कर दिया गया as a governor, governor general, council of governor general में ऐड कर दिया गया। Then comes the Indian Council Act 1892। Guys this act ने एनालाइज किया, मतलब इन्होंने क्या किया, नॉन ऑफिशियल मेंबर्स की बात की। हमारे यहाँ पर INDIAN COUNCIL ACT 1892 में क्या हुआ, जो हमारे नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे, मतलब इंडियंस को भी ना अब थोड़ा सा ना एडमिनिस्ट्रेशन पार्ट में एंट्री देने का मौका मिल गया था, मतलब उनको एंटर करने का मौका दिया जा रहा था। क्या किया उन्होंने, नॉन ऑफिशियल मेंबर्स की थोड़ी मात्रा रखी उन्होंने, जैसे कि अगर छह लोग होंगे तो आधा हिस्सा मतलब तीन मेंबर्स कौन होंगे, इंडियंस होंगे, ऐसा उन्होंने रखा हुआ था। अब क्या हुआ, नॉन ऑफिशियल मेंबर्स हमारे सबसे पहले कौन बने थे, Raja of Banaras, Maharaja of Patiala and sir Dinkar Rao. ये हमारे फर्स्ट थे जिनको एडमिनिस्ट्रेशन में ये लोग एज अ मेंबर ऐड हुए थे। ओके, अब इस टाइम पे principle of indirect election introduce हो गया था, इनडायरेक्ट इलेक्शन यहाँ पर इंट्रोड्यूस हुआ था, बट यहाँ पर इलेक्शन वर्ड की अभी तक कोई बात नहीं की गई थी। और इन्होंने इन्होंने क्या बोलता है, जो इनडायरेक्ट इलेक्शन है यहाँ पर इसका मतलब है कि यहाँ बैठकर आप लोग क्या करोगे, बजट वगैरह डिस्कस कर सकते हो, कुछ एग्जीक्यूटिव से सवाल कर सकते हो कि वो लोग कैसे काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज गाइस, अब हमारा अगला आता है INDIAN COUNCIL ACT 1909, जिसको हम सिंपली क्या बोलते हैं, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, ठीक है। अब इसको ऐसा क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो लॉर्ड मॉर्ले थे वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे फॉर इंडियंस के लिए, और लॉर्ड मिंटो वो हमारे वाइस रॉय थे, तो इसीलिए इस एक्ट को मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म कहा जाता है। और इसमें एक और चीज हुई, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थे जो सेंटर में और प्रोविंसेस में, उनका साइज बढ़ा दिया गया, मतलब उनके नंबर ऑफ मेंबर्स को इंक्रीज कर दिया गया। जैसे कि जो members of governor general council थे वो 16 से 16 कर दिए गए, 16 टू 60 उनको बढ़ा दिया गया, ठीक है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो यहाँ पे हुई, इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट की बात की है, यानी कि मुस्लिम लोग अगर इलेक्ट होना चाहते हैं तो उनको उनके सिर्फ मुस्लिम लोग ही वोट कर सकते हैं। तो ये सेपरेट इलेक्टोरेट के बारे में बात की गई यहाँ पे। इलेक्शन इंट्रोड्यूस किए गए इंडिया में फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली बार।
Indians were also allowed in the executive council of the viceroy. उसमें जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल मतलब जो काम करने वाले लोग हैं उसमें इंडियन की पार्टिसिपेशन को भी बढ़ाया गया। और जिसमें बहुत खुशी की बात है कि फर्स्ट इंडियंस जो हमारा मेंबर बना था वाइसरॉय काउंसिल एग्जीक्यूटिव का, दैट वाज सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। तो ये आपको पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है फ्रेंड्स। उसके बाद काउंसिल्स को मैंने अभी जैसे कहा कि वो जो बनाया गया उन्होंने, वहाँ पे उन्होंने क्या बोला कि सिर्फ हम लोग डिस्कशन करेंगे। किस पे डिस्कशन करेंगे? बजट्स पर, जो रेजोल्यूशन पास करने उन्होंने, इन सब की बात की, सप्लीमेंट क्वेश्चंस अगर आपको बात करने हैं, लेकिन they don't have the right to vote. मतलब आप उस काउंसिल के मेंबर जरूर हो पर आप उस डिसीजंस में डिस्कशन कर सकते हो सिर्फ, लेकिन वोटिंग नहीं कर सकते। Okay friends, then the most important things come the government of India act 1919, जिसमें डायरेक्टली को इंट्रोड्यूस किया गया प्रोविंशियल लेवल्स में, यानी कि टू रूल्स लाए गए, executive councils and ministers. Okay, अब जो, अ, गवर्नमेंट्स थे, गवर्नमेंट प्रोविंसेस थे, वो उनको अकाउंटेबल रखा गया कि लेजिस्लेटिव काउंसिल ऑफ स्टेट्स के लिए and for transfer vote but not for reserve subject. जो रिजर्व सब्जेक्ट है उनके लिए नहीं। कुछ चीजें होती हैं ना जो आजकल हमारी जैसे तीन लिस्ट बनी हुई है, state list, current list and concurrent list, तो वैसे ही उस टाइम पे ऐसा होता था, रिजर्व सब्जेक्ट, ट्रांसफरेबल सब्जेक्ट, ये सब चीजें होती थी। जो फंक्शंस, अब जितने भी फंक्शंस है गवर्नमेंट के उनको सेंटर और स्टेट, मतलब स्टेट उस टाइम पे, आज हम स्टेट बोलते हैं तब प्रोविंसेस कहा जाता था, प्रोविंसेस को पावर दी जाती थी, मोर ऑटोनॉमी थी उस टाइम पर, and they could legislate all the subject related to province, और वो प्रोविंस के रिलेटेड जितने भी लेजिस्लेटिव सब्जेक्ट्स है वो लोग उस पर ऑटोनॉमी कर सकते थे। Bicameral legislation was introduce. Bicameral हमारे यहाँ पे जैसे है राज्यसभा और लोकसभा, वैसे उस टाइम पे इंट्रोड्यूस किया गया जिसको काउंसिल ऑफ स्टेट यानी कि अपर हाउस और सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि लोअर हाउस कहा गया है। और उसके बाद फ्रेंड्स, जैसे मैंने कहा कि इंडियन को भी अलाउड किया गया कि वो वाइसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में आ सकते हैं, लेकिन उनका नंबरिंग क्या था, अगर छह मेंबर्स है तो उनमें से तीन रिक्वायर्ड है वो इंडियंस होने चाहिए, ठीक है। For the first time direct election इस टाइम पे इंट्रोड्यूस हो गए थे फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। सेपरेट इलेक्टोरेट जो मुस्लिम्स के लिए बनाया जा रहा था उसको एक्सटेंड कर दिया गया, उनको एक्सटेंड करके Sikh, Christians, Europeans and Anglo Indians के लिए भी बना दिया गया। अब बोलते हैं जो एक्ट है इसने प्रोवाइड किया what elected, nominated and non nominated official members को उन्होंने इसमें प्रोवाइड किया। इस एक्ट ने बताया कि ऑफिशियल होंगे, नॉन ऑफिशियल होंगे, फिर इलेक्टेड भी होंगे, ये सब एग्जीक्यूटिव का एक पार्ट होंगे। Limited franchise was introduce for the first time. जैसे आजकल हमारे पे यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज चलती है ना, जिसमें हमारे पास एटीन ईयर, एटीन ईयर की एज में हम वोटिंग कर सकते हैं, तो उस टाइम पे लिमिटेड फ्रेंचाइज दी गई, जैसे कि जिसके पास प्रॉपर्टी है, एजुकेशन है, टैक्स है, उनको दिया गया। अब the act also provided centre public service commission which was established 1926 में। सेंटर पब्लिक सर्विस कमीशन को भी लाया गया जो 1926 में आया था।
कहते हैं जो एडमिनिस्ट्रेशन रिफॉर्म थे जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लाया वो अपॉइंट किया गया स्टैट्यूटरी कमीशन 1927, जिसको हम साइमन कमीशन के नाम से जानते हैं। आपने सुना होगा जो हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 बना था, उस पर एक रिपोर्ट बनाने के लिए इनको बुलाया गया था कि हमारे इंडियंस ने कहा था कि उसमें जो भी चीज़ें कही गई है वो कुछ भी, अ, सही नहीं है या वो हमारे लिए बेनिफिटेड नहीं है। तो इन्होंने बोला कि ठीक है, हम उस पर इंक्वायरी रखते हैं, रिपोर्ट बनाते हैं, देखते हैं कि उसमें क्या कमी है या फिर क्या प्रॉब्लम है लोगों की। तो वो रिपोर्ट बनाई साइमन कमीशन, जो वो साइमन पर्सन था <clears throat> वो यहाँ पर आया और उसने 1930 में अपनी रिपोर्ट सबमिट करवाई। ये जो रिपोर्ट थी इसने कंसिडर की थी नंबर ऑफ सीरीज। यहाँ पे राउंड टेबल हुई थी गाइस, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस हुई थी जो लंदन में हुई थी, जो 1930 से लेकर 1932 तक चली थी, जिसको एक white paper on constitution reform was referred as a result of conference which was passed by the government of India act 1935, जिसने सिर्फ उसको बोलते हैं ना, जो साइमन कमीशन ने रिपोर्ट दी उसको सिर्फ एक वाइट पेपर के, आ, कहा गया है कि वाइट पेपर है एक जिसमें कुछ भी नहीं है, ऐसा कहा गया उसको। अच्छा, उसके बाद हमारा आता है द वेरी इंपॉर्टेंट, जब ये सब हुआ उसके बाद हमारा आया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इस एक्ट ने डायरेक्टली सिस्टम जो था जो प्रोविंसेस में उसको इन्होंने अबॉलिश कर दिया और एस्टेब्लिश किया डायरेक्टली सिस्टम को सेंटर में, और जितने भी फेडरल सब्जेक्ट्स थे वो डिवाइड कर दिए गए ट्रांसफर्ड एंड रिजर्व सब्जेक्ट में। जो रिजर्व सब्जेक्ट्स थे वो किसके हाथ में आते थे, वो वाइसरॉय उस पर काम करता था <clears throat> विद देयर काउंसलर्स, और वो रिस्पॉन्सिबल बिल्कुल नहीं होता था लेजिस्लेचर में। जैसे कि आज हमारे यहाँ पर जो एग्जीक्यूटिव है वो रिस्पॉन्सिबल है लेजिस्लेचर को, यानी कि लेजिस्लेचर मतलब लॉ मेकिंग बॉडी जो है, एग्जीक्यूटिव मतलब जो उसको एग्जीक्यूट कर रही है, और जुडिशरी हम सबको पता है जैसे हमारे सुप्रीम कोर्ट है जो उस पर रिव्यूज देते हैं कि आपने सही डिसीजन लिया है या कोई केस फाइल या कुछ भी हो सकता है। कहते हैं ट्रांसफर सब्जेक्ट जो एडमिनिस्ट्रेशन थे वो वाइसरॉय करता था बाय द वाइसरॉय, लेकिन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस पे वो करता था, और यहाँ पर वो रिस्पॉन्सिबल था लेजिस्लेचर को। ऑल दो ऐसा कभी भी इफेक्ट में नहीं आया, सिर्फ ये कहने की बात ही रह गई। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में देखा जाए तो हमें क्या, जिसमें 11 में से 6 में बनाया गया, Bengal, Bombay, Madras, Bihar, United Provinces and Assam. All India federation बनाई गई। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इस टाइम पे बन चुका था 1935 में, एक्ट पास हुआ था 1934 में, 35 में वो एस्टेब्लिश हो चुका था हमारे यहाँ पर। एस्टेब्लिश ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन जैसे कि हमने अभी देखा था 1926 में हुआ था। Communal representation and separate electorate की बात की गई इसमें, तो जिसमें Anglo Indians, labour classes, Muslim, depressed classes, सबके लिए इन्होंने इलेक्शंस की बात की गई। तो फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे 1935 एक्ट खत्म होता है, तो इस वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ। crown rule के आपको दो पार्ट्स मिल जाएंगे, तो आप, मेक श्योर कि आप दोनों ही पार्ट्स देखें ताकि आपका ये टॉपिक पूरा कंप्लीट हो जाए। And, thank you so much guys for watching my video. So if you are new in this channel, please do like, share and subscribe my channel so that I get a motivation to make a next video. So till then guys, take care, see you in the next video.